नमस्कार, मैं Abhishek Goswami आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करता हूं अपने इस नए ब्लॉग वीडियो में। दोस्तों फाइनली मैं Surat पहुंच चुका हूं और बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि यहाँ पे बढ़िया कहाँ से हम लोग साड़ी होलसेल में लेके या और कपड़े का बिजनेस करना हो अगर बिहार में या और जगह पे कहीं पे भी ऑल ओवर इंडिया में, तो Surat आप सभी जानते हैं कि Surat ये, ये टेक्सटाइल का हब है। यहाँ से ऑल ओवर इंडिया में माल सप्लाई होता है, यहाँ से लोग सस्ते में माल लेके अपना बिजनेस करते हैं। बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि भैया कोई बढ़िया फैक्ट्री के बारे में दिखाएं कि कहाँ से हम लोग बढ़िया से आ, आ, ये कपड़े लेकर अपना बिजनेस कर सकते हैं, दुकान खोल सकते हैं, सस्ते में कहाँ पे बढ़िया क्वालिटी में कपड़े मिलेंगे। तो अब बहुत सारे लोग रिकमेंड भी किए थे कि भैया अगर आप Surat पहुँच रहे हैं तो आप मुझे Ajmera fashion का वीडियो ज़रूर शूट कीजिएगा। तो फाइनली मैं पीछे आप देख सकते हैं Ajmera fashion के ऑफिस में पहुँच चुका हूँ। पूरा मैं डिटेल आज के इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ कि कैसे आप इस कंपनी से सस्ते में कपड़े लेकर अपना दुकान खोल सकते हैं, अपना बिजनेस कर सकते हैं, कैसे इसके साथ जुड़ सकते हैं, कैसे आप माल मंगा सकते हैं, घर बैठे कैसे आप माल ले सकते हैं और क्या क्वालिटी होगा, कैसे आप क्या प्राइस होगा, कितना इन्वेस्ट करना होगा, और टोटल डिटेल आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं। पीछे आप देख सकते हैं Ajmera fashion के आ, मैं ऑफिस में आ चुका हूं। पूरा डिटेल मैं अभी अंदर ले चल के आपके यहाँ के जो ऑनर हैं उनसे आपको मिलवाता हूँ। ये जो पूरा एरिया है ना वो काफ़ी लंबा चौड़ा है, तो मैं Ajmera fashion के स्टाफ हैं हमारे साथ, इनकी मदद लूँगा। हम थोड़ा सा ऑनर से मिलवाएँ और पूरा डिटेल हम यहाँ पे देखना चाहेंगे कि कैसे आप यहाँ से प्रोडक्ट लेके और बिजनेस कर सकते हैं।
चलिए सर। सर का ऑफिस है।
अच्छा, हाँ,
सर का ऑफिस है, आपको सर इधर मिलेंगे। आपको जो भी क्वेश्चन हो, कुछ भी पूछना हो, आप सर की मदद ले सकते हैं।
चलिए thank you. तो फाइनली Ajmera fashion के MD हमारे साथ हैं। सर एक बार अपना परिचय दें, फिर हम लोग बातचीत शुरू करें।
बिल्कुल बिल्कुल सर, मैं मोहित अजमेरा, Ajmera fashion Surat से।
आ, हम लोग जानना चाहेंगे ना, हम ये वीडियो शूट करने बिहार से स्पेशली मैं Surat इसलिए पहुंच रहा हूँ कि बिज़नेस जो है बहुत काफ़ी सारे लोग यहाँ पे माल खरीदने नहीं आ पाते हैं, फिर बिचौलिए बीच में आ जाते हैं या सस्ते में उनको प्रोडक्ट नहीं मिल पाता है।
जी जी। बिल्कुल। बिल्कुल सर।
तो कैसे थोड़ा सा आप चूंकि पहले से पुराने हैं इस बिज़नेस में, तो हम लोग वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा, पार्ट पार्ट करके वीडियो बनाएंगे। एक बार फैक्ट्री पूरा स्टोर का टूर हम लोग कराएंगे, उसके बाद आ, कैसे आप माल यहाँ से खरीद सकते हैं उसके बारे में बताएंगे। बाकी शुरुआत हम लोग करते हैं कि पहले आप Ajmera fashion के बारे में बताएं। Ajmera fashion जो आपकी कंपनी है ये मैन्युफैक्चरिंग भी करती है या केवल ट्रेडिंग करती है?
जी। नहीं सर, टोटल मैन्युफैक्चरिंग करते हैं और बहुत सारे प्रोडक्ट्स आपको यहाँ एक ही छत के नीचे मिलने वाले हैं।
हम्म
जैसे आपने बताया, हम लोग टूर करेंगे, हर एक डिपार्टमेंट में विजिट करेंगे।
हम्म हम्म क्योंकि काफ़ी लंबा चौड़ा है ना, अब मैं अभी विजिट कर घूम के आया हूँ, तो आप सभी को दिखाने के लिए पार्ट बाय पार्ट वीडियो बनाएंगे।
तो जी जी जी।
अभी हम लोग सर से बात करते हैं कि कैसे आप इनसे जुड़ सकते हैं, कैसे आप काम मतलब बहुत बिहार में ना लॉकडाउन के बाद से काफ़ी सारे लोग जो बिजनेस प्रोफाइल नहीं था, जिनका जो बिजनेस नहीं कर, जो जॉब करते थे वो लोग भी बिजनेस कर रहे हैं, नए एक्सपीरियंस वाले लोग आ रहे हैं, तो उनको थोड़ी सी परेशानियां हो रही है बिजनेस करने में, इसलिए मैं यहाँ पे विजिट करके आपसे बात कर रहा हूँ।
जी जी। बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। जी जी। सर मैं एक बात एड ऑन और करना चाहूँगा आपके साथ। Sir Ajmera fashion women empowerment को भी बढ़ावा दे रही है। जो लेडीज़ लोग घर पे बैठी हुई है, मेरी बहनें हैं, मेरी माताएं हैं, जिनके पास टाइम रहता है, मैं ये नहीं बोलूँगा कि फालतू के टाइम में पूरा टाइम ख़राब करें, लेकिन अगर आपके पास एक्स्ट्रा टाइम है तो लेडीज़ लोग भी हमारे साथ जुड़ के बिज़नेस कर सकती है। और जिनकी जॉब चली गई है लॉकडाउन में, जिनके पास जॉब नहीं है, वो लोग तो हंड्रेड परसेंट जुड़ सकते हैं।
कैसे कपड़े का बिजनेस जो है कैसे कर सकते हैं आपसे जुड़ के लोग, सस्ते में कैसे ले सकते हैं?
बिल्कुल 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 सर, देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आ, सर देखिए वीडियो बहुत सारे लोग देख रहे हैं, आपके चैनल के थ्रू देख रहे हैं और भी चैनल के थ्रू देख रहे हैं, तो लोग खाली ओनली वीडियो देख के रुक जाते हैं। तो मैं बोलना चाहूँगा कि एक बार एक कदम तो उठाना पड़ेगा।
हम्म।
बिज़नेस करना है दोस्तों, और बिज़नेस लॉन्ग टर्म के लिए किया जाता है, तो उसके लिए सर्चिंग की जाती है, पूरी प्रिपरेशन की जाती है। तो आप लोगों को किसके साथ जुड़ना है, किस टाइप के प्रोडक्ट से स्टार्ट करना है, ये सारी चीज़ें दोस्तों एक बार आप विजिट करेंगे Ajmera fashion में तो बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। जैसे सर ने बोला कि फर्स्ट टाइम अगर कोई बिज़नेस स्टार्ट कर रहा है तो कैसे स्टार्ट कर सकता है।
हम्म।
दोस्तों देखिए हमारे साथ जुड़ने के दो जरिए हैं, एक आप ऑनलाइन जुड़ सकते हैं या फिर ऑफलाइन जुड़ सकते हैं। ऑफलाइन जुड़ने के लिए आपको हमारे यहाँ जो पूरा स्टोर बना हुआ है यहाँ पे विजिट करना रहेगा, और ऑनलाइन के लिए जो हमारे नंबर दिए गए हैं ऑनलाइन, उस पर आप कॉल करके हमारे एग्जीक्यूटिव से बात करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं।
हम्म।
सर जैसे आपने बात की कि Ajmera fashion आज की डेट में क्या प्रोडक्ट में डील कर रहा है, बहुत सारे प्रोडक्ट है Ajmera fashion में। मैं साड़ी से रिलेटेड बात करूं तो साड़ी में इतनी सारी वेराइटी है, फोर्टी फाइव रुपीज़ से रेंज स्टार्ट हो जाती है और पाँच हज़ार रुपये तक की बहुत सारी वेराइटीज़ आपको साड़ी में मिल जाएगी।
हम्म। हम्म।
Synthetic sari, silk sari, pure cotton sari, bridal collection हो गया।
हम्म।
इसके अलावा gown, crop top, lehenga, kids wear, men's wear, under garment, blouse, petticoat, तो बहुत सारी वेराइटी सर एक ही छत के नीचे मिलने वाली है।
तो ये Ajmera fashion आपका कहाँ पे है, ये जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट कहाँ पे है?
जी सर देखिए यहाँ मैन्युफैक्चरिंग यूनिट अलग अलग एरिया में है। जैसे मैं बात करूँ प्रिंटिंग, तो प्रिंटिंग पूरा एरिया अलग है, इंडस्ट्री अलग है, जो कि सचिन और पांडेसरा में है।
हम्म।
स्टिचिंग की अगर मैं बात करूँ तो पूरा उधना में है, और जो हमारा ये डिस्प्ले हाउस बना हुआ है ये Raghukul Textile Mark में है, रिंग रोड में। मार्केट सर यहाँ अगर आप ओनली टेक्सटाइल मार्केट बोलेंगे तो ऑटो वाला और केब वाला कंफ्यूज हो जाएगा।
हम्म।
Raghukul Textile Mark आपको याद रखना रहना पड़ेगा, क्योंकि टेक्सटाइल मार्केट की अगर मैं बात करूँ तो तीन सौ से ज़्यादा टेक्सटाइल मार्केट है।
हम्म।
तो Raghukul Textile Mark में है, लिफ्ट नंबर पंद्रह सोलह से आपको 3rd Floor पे आना रहेगा, सामने ही Ajmera fashion नजर आएगा।
अच्छा, Surat जो है टेक्सटाइल मार्केट का हब है, ऐसा यहाँ पे साड़ियों की फैक्ट्री सबसे ज़्यादा है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल
ऐसा क्या रहा होगा पहले जो यहाँ ये ये जगह इस रूप में डेवलप हुआ?
जी बिल्कुल सर। देखिए जो सिंथेटिक बेस है उसको एक क्लाइमेट चाहिए।
हम्म।
जैसे यहाँ का जो क्लाइमेट है, मैं सर अगर बात करूँ यहाँ से सौ किलोमीटर दूर भी जाएंगे तो आप सिंथेटिक कपड़ा मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर सकते हैं, क्योंकि क्लाइमेट की वजह से जो धागे का जो होता है प्रोसेस वो इसी एरिया में होता है।
हम्म।
इसीलिए पूरी सिंथेटिक की जो भी इंडस्ट्री है सारी यहीं पे है और यहाँ पे जो कपड़ा बनता है वो आपको कहीं और एरिया में मिल भी नहीं सकता है।
आप इस फील्ड में कब से हैं?
सर मेरा पर्सनल में बोलूँ तो टेन ईयर्स से ज़्यादा हो गए हैं हम लोग।
Ajmera fashion का
Ajmera fashion को ट्वेंटी फाइव ईयर्स से ज़्यादा हो गए हैं।
ये ट्वेंटी फाइव ईयर से मैन्युफैक्चरिंग कर रही हैं।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
कौन कौन से प्रोडक्ट आप लोग बनाते हैं?
प्रोडक्ट जैसे मैं बताया बहुत सारे प्रोडक्ट्स हमारे पास अवेलेबल है। स्पेशली साड़ी में बहुत सारी वेराइटीज़ आपको मिल जाएगी। उसके बाद जैसे जैसे कस्टमर की रिक्वायरमेंट आती गई हम लोग प्रोडक्ट बढ़ाते गए और उनकी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट बढ़ाते गए।
मेंस के लिए भी कुछ लोग बनाते हैं आप?
बिल्कुल मेंस वियर भी है सर, किड्स वियर भी है। मेंस वियर में भी बहुत सारी वेराइटीज़ मिल जाएगी।
जैसे मैंने देखा उधर जीन्स की भी मैन्युफैक्चरिंग आप लोग करते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, जीन्स है, शर्ट हो गया, अंडरगारमेंट्स हो गए, टी शर्ट हो गया, सारी वेराइटी सर यहाँ पे मिलने वाली है।
कैसे आपसे लोग जुड़ सकते हैं? जैसे बहुत सारे लोग हैं ना कि एक तो कम पूंजी में बिजनेस स्टार्ट करना हो, एक डेढ़ लाख, दो लाख, पाँच लाख लगा के पता चलता है कि भाई घूमने में ही और सही जगह पहुंचने में ही आधा पैसा ऐसे ही लॉस हो गया, तो वो कैसे आपसे डायरेक्ट जुड़ सकते हैं?
पूरा हो गया, पूरा हो गया, बिल्कुल। सर जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया, अगर किसी भी कस्टमर को हमारे साथ जुड़ना है, व्यूअर्स को जुड़ना है, तो दो तरीके हैं। या तो आप ऑनलाइन हमारे साथ जुड़ सकते हैं, जो कि हमारे डिस्क्रिप्शन में नंबर दिए गए, वहाँ पे आप कॉल करेंगे तो सर सौ से ज़्यादा हमारी ऑनलाइन एग्जीक्यूटिव की टीम है जो कि पूरा बैकअप देती है, आपको गाइडेंस देती है कि किस टाइप के प्रोडक्ट आपके एरिया में से ज़्यादा बिक रहे हैं, कौन से प्रोडक्ट आज की डेट में टॉप सेलिंग है, वो सारी गाइडेंस आपको ऑनलाइन मिलती है।
हम्म।
या फिर आप सूरत में आके Ajmera fashion के स्टोर पे आके यहाँ आप विजिट करके सारी चीज़ें देख सकते हैं, समझ सकते हैं, उसके बाद आप परचेज कर सकते हैं।
मैंने एक बार विजिट करना चाहिए।
हंड्रेड परसेंट करना चाहिए सर, मैं एकदम प्रेशराइज करके ही बोलूँगा दोस्तों, जोर ज़बरदस्ती नहीं है ख़रीदने की, पर आके देखिए ज़रूर। उसके लिए हम प्रेशराइज करते हैं क्योंकि देखने से आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती है। आपके एरिया से कौन से कस्टमर आ रहे हैं।
हम्म।
सर एक छोटी सी बात बताता हूँ, चार हज़ार से ज़्यादा लेडीज़ हमारे साथ जुड़ी हुई है और उनमें से दो सौ ज़्यादा लेडीज़ ने अपना शोरूम कर लिया है।
हम्म। हम्म।
तो वो लोगों भी यहाँ आए हैं, विजिट करे हैं, थोड़ा थोड़ा करके उन्होंने स्टार्ट किया। एक साथ सर किसी का बिजनेस नहीं बढ़ता है, धीरे धीरे काम करेंगे, स्पीड धीरे धीरे आएगी और प्रोडक्ट डेली बेसिस पे आपको एड ऑन करने रहेंगे।
अच्छा, मिनिमम कितना पूंजी लगा के इस बिजनेस को शुरू किया जा सकता है?
जी सर, एक्चुअली मिनिमम किसी को हम लोग बोलते हैं तो उनको लगता है कि सर लोग बिल्कुल जी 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 जी।
माने आपसे होलसेल में माल लेना बहुत जगह रहता है कि इतना का माल लेंगे तभी हम आपको देंगे।
देखिए सर, मिनिमम की अगर मैं कोई परिभाषा बोलूँ तो ऐसा कोई फिक्स परिभाषा नहीं है, क्योंकि आपकी कैपेसिटी पे डिपेंड करता है। पर हमारे सिस्टम के हिसाब से एक पार्सल जो ट्रांसपोर्ट में जाता है उतना आपको लेना रहेगा बीस से पच्चीस हज़ार का, क्योंकि ट्रांसपोर्ट वाले छोटे पार्सल लेते नहीं हैं, खोने का डर रहता है। कोरियर से आप मंगाएंगे तो चार्जेज आपको ज़्यादा लग जाएंगे और उससे कम अगर आप लोग लेंगे तो आप डिस्प्ले क्या करेंगे कस्टमर के सामने। और पच्चीस हज़ार में भी दोस्तों मैं ये नहीं बोलता हूँ कि पच्चीस हज़ार रुपये लगा के आप लाख रुपये कमा लेंगे, नहीं, पच्चीस हज़ार रुपये लगा के आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं कि आपके यहाँ वो प्रोडक्ट सेल आउट होगा कि नहीं होगा, आपके कस्टमर कौन से हैं, कौन सा प्रोडक्ट आपके यहाँ ज़्यादा बिकने वाला है और धीरे धीरे ये होगा, आप लोग आके हमें गाइडेंस देंगे सर ये प्रोडक्ट नहीं चाहिए, ये चाहिए। तो वो क्या है, धीरे धीरे बिजनेस करने से सारे आइडियाज़ आते रहते हैं।
अच्छा, थोड़ा सा हम चाहेंगे कि जैसे आप 10 साल से इस फील्ड में हैं, काफ़ी सारी नॉलेज आपको एक्सपीरियंस हुए होंगे, तो मेरे लिए भी ये पहला एक्सपीरियंस है, मैं फैक्ट्री विजिट करके ये वीडियो शूट कर रहा हूँ साड़ी के फैक्ट्री का।
जी। जी। जी।
तो मैं चाहूँगा कि थोड़ा सा फैक्ट्री से साइड होके आप ऐसा हमारे व्यूअर को सुझाव दें, इस बिज़नेस में जो लोग उतरना चाहते हैं उन्हें क्या-क्या सहूलियत बरतना चाहिए और कैसे शुरुआत करनी चाहिए?
जी। जी। बिल्कुल। देखिए सर, एक चीज़ होती है कि बिज़नेस करने के लिए हमें करना क्या चाहिए। तो सबसे पहले यही बोलूँगा कि दोस्तों आपको बिज़नेस करने के लिए सबसे पहले खुद को तैयार करना पड़ेगा। मैं कुछ लोग होते हैं कि सर एक इन्वेस्टमेंट अमाउंट सोच लेते हैं कि आज मैंने इतना लगाया है, मेरे को कल इतना मिल जाएगा। वो देखिए ख्याली पुलाव है। आप फील्ड में उतरेंगे तभी आपको आइडिया लगने वाला है कि होने क्या वाला है हमारे साथ।
हम्म।
एक बार आप स्टार्ट करेंगे उसके बाद नए नए आइडियाज़ आपको मिलते रहेंगे, ग्रो करते रहेंगे। एक एग्जाम्पल सर मैं टेक्सटाइल से रिलेटेड ही देता हूँ कि कुछ लोग होते हैं पचास हज़ार का माल ले गए हैं हमसे, उसके बाद वो सोचते हैं कि पचास हज़ार का पूरा सेल आउट हो जाएगा, उसके बाद हम नया लाएंगे।
हम्म।
ये ज़िंदगी में कभी नहीं होने वाला है। आप हमारे यहाँ भी विजिट करेंगे, डेड स्टॉक हमारे यहाँ भी होता है, कम सेलिंग वाले प्रोडक्ट हमारे यहाँ भी होते हैं, बट उसमें अगर नया एड ऑन करते रहेंगे, पचास हज़ार का ले गए हैं, पच्चीस हज़ार का बिक गया है, पच्चीस हज़ार का दोस्तों नया एड ऑन कीजिए।
हम्म।
नया ऐड करते ही आपके पास कस्टमर बूस्टअप हो जाएगा। जो आपके पुराने कस्टमर है वो नया माल ले जाएंगे और जो नए कस्टमर जुड़ रहे हैं उनको ऑलरेडी आपको नया पुराना दोनों प्रोडक्ट दिख रहा है। तो ये आप पॉलिसी आपको रखनी पड़ेगी। ऐसा कभी नहीं हो सकता कि पचास हज़ार का ले गए हैं, पचास हज़ार का पूरा बिक जाए।
हम्म। अच्छा, ये जैसे आपके पास तो ऑल ओवर इंडिया से कस्टमर आते होंगे, तो साउथ से हुए चाहे हमारे बिहार से हुए, तो लैंग्वेज प्रॉब्लम भी होता होगा आप लोगों के साथ, कैसे डील करते हैं उन लोग?
बिल्कुल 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 सर, देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन आपका। हमारे यहाँ हर एरिया के हिसाब से सेल्स एग्जीक्यूटिव रखा हुआ है जो कि उनकी लोकल रीजनल लैंग्वेज में बात करते हैं। बिहार से आ रहे हैं तो उनकी लैंग्वेज में बात करेंगे, साउथ से आ रहे हैं तो उनकी लैंग्वेज में बात करेंगे। तो हर स्टेट के हिसाब से आपको यहाँ पे एग्जीक्यूटिव मिलने वाले हैं।
काफ़ी अच्छा लगा सर आपसे मिलके, काफ़ी अच्छा बात आपने बताया।
Thank you sir.
हम चाहेंगे कि आपकी फैक्ट्री टूर करें और अपने व्यूअर को दिखाएं कि पूरा कैसे दिखाएं कि कौन-कौन से प्रोडक्ट है, और मिनिमम यहाँ पे साड़ी आपने ब-, कितना बताया, पैंतालीस रुपये से स्टार्ट है।
बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल फोर्टी फाइव रुपीज़ से रेंज स्टार्ट हो जाती है सर। पाँच हज़ार रुपये तक की बहुत सारी वेराइटीज़ आपको मिल जाएगी।
अच्छा सर, हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि अ, कोई दुकान शुरू करता है आपसे होलसेल में, जैसे डायरेक्ट फैक्ट्री से कोई लेता है, बिचौलिए से ना लेके डायरेक्ट आपसे जुड़ता है, तो कितना मार्जिन, कितना प्रॉफिट कमा सकता है वो?
जी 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 बिल्कुल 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 सर, देखिए मार्जिन का एक्चुअली ऐसा है कि आपकी लोकेशन, आपके प्रोडक्ट और आपके कस्टमर, इन तीनों चीज़ों को मिला के आप लोग मार्जिन का रेशियो निकाल सकते हैं। बट हम लोग जो गाइडेंस देते हैं, एक लेडीज़ या कोई न्यू जो इस बिज़नेस को स्टार्ट कर रहा है वो अपने घर से स्टार्ट कर रहा है, तो मिनिमम से minimum thirty percent add on करके वो किसी भी प्रोडक्ट को सेल आउट कर सकता है। आपकी अच्छी शॉप है, थोड़ी सी लोकेशन अच्छी है, तो आप मिनिमम से मिनिमम पचास हज़ार पचास परसेंट एड ऑन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपकी शॉप मॉल में है और आपके प्रोडक्ट भी वैसे ही हैं और स्टैंडर्ड कस्टमर है आपके पास, तो कुछ प्रोडक्ट में आप लोग hundred percent easily add on करके सेल आउट कर सकते हैं।
हंड्रेड परसेंट।
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। सर हम लोग टूर करेंगे तो वो प्रोडक्ट मैं आपको दिखाऊंगा कि किस टाइप के प्रोडक्ट, जो चीज़ें हमारे पास तीन हज़ार में है वही अच्छे शोरूम में पंद्रह हज़ार बीस हज़ार में बिक रही है।
अच्छा, जैसे आप समझ सकते हैं पैंतालीस रुपये से जो साड़ी स्टार्ट है, कहीं भी आप अपने लोकल मार्केट में देखेंगे तो मिनिमम अगर देखा जाए तो डेढ़ सौ दो सौ की साड़ी आती है। तो पैंतालीस रुपये की वही साड़ी है जो डेढ़ सौ दो सौ रुपये में आप अपने यहाँ आसपास देखते हैं।
बिल्कुल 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 मिलती है जी।
तो आप समझ सकते हैं मार्जिन कितना हो सकता है। बाकी पूरा फैक्ट्री टूर अभी कराएंगे। और अच्छा, मान लीजिए कोई प्रोडक्ट अगर लेता है उसमें डिफेक्टिव निकल गया, आप यहाँ से भेज दिया ऑनलाइन, आपसे कोई संपर्क किया, डिफेक्टिव निकल गया, उसको कैसे सॉल्व सॉल्व करते हैं आप?
जी सर देखिए, डिफेक्टिव जाता नहीं है, फिर भी इंसान चेक करता है, हो सकता है गलती हो गई हो, तो अगर डिफेक्टिव निकलता है हमारी कंपनी की तरफ से कोई भी गलती है उसमें, तो आप वो कभी भी लाके रिटर्न दीजिए, एक्सचेंज हो जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है सर।
बाई कुरियर भेज सकते हैं?
बिल्कुल, बाई कोरियर भेजिए, बाई ट्रांसपोर्ट भेजिए, कोई दिक्कत नहीं है सर।
चलिए, इस वीडियो में बस काफ़ी सारी बातें हुई। अभी हम लोग पूरा फैक्ट्री का टूर करेंगे और आपको दिखाते हैं कौन-कौन से प्रोडक्ट हैं, क्या स्टार्टिंग प्राइस है, और उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि कैसे आप यहाँ से माल परचेज करेंगे, वो पूरा डिटेल पार्ट पार्ट करके मैं वीडियो बताऊंगा, दिखाऊंगा इसमें, ताकि वीडियो लंबा ना हो, आप सभी बोर ना हो।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने इतनी सारी बातें हमको बताई।
Thank you sir, thank you.
और इस वीडियो को शेयर करें और अगले वीडियो का इंतजार करें। मैं जस्ट अभी शूट करके फिर आपको वीडियो दिखाता हूँ। फिलहाल आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइए, और हमारे लिए कोई भी सुझाव हो तो उसे भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। वीडियो पसंद हो तो उसे लाइक और शेयर करें। हम फिर मिलते हैं किसी ऐसे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहिए हमारे ब्लॉग चैनल के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।